नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। पूर्व पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह की चिट्ठी के बाद महाराष्ट्र में गृह मंत्री अनिल देशमुख की कुर्सी पर असमंजस बना हुआ है। देशमुख रहेंगे या जाएंगे, इसे लेकर अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है। अप्रैल के पहले हफ्ते में महाराष्ट्र के मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। अनिल देशमुख को लेकर पैदा हुए विवाद के बीच चार्टर्ड विमान का एक डॉक्यूमेंट सामने आया है। ये 15 फरवरी 2021 का है, जिसमें यात्रियों की लिस्ट में अनिल देशमुख का भी नाम है, जो ये दर्शाता है कि 15 फरवरी को अनिल देशमुख ने नागपुर से मुंबई तक चार्टर्ड फ्लाइट में सफर किया था। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के चालीस हजार सात सौ पंद्रह नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक सौ निन्यानवे लोगों की मौत हो गई। महाराष्ट्र में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच कुछ शहरों में लॉकडाउन लग सकता है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने जिन इलाकों में कोरोना की रफ्तार ज्यादा है, वहां फिर से सख्त लॉकडाउन लगाने के संकेत दिए हैं। देश में कोरोना मामले बढ़ते जा रहे हैं। आंकड़े बताते हैं कि चौरासी फीसदी से ज्यादा केस महाराष्ट्र, Punjab समेत छह राज्यों से सामने आए हैं। कई राज्यों में स्कूल बंद करने का फरमान भी जारी हो चुका है। महाराष्ट्र में लॉकडाउन और रैपिड एंटीजन टेस्ट जैसी सख्ती शुरू की कर दी गई है। Punjab में कई शहरों में नाइट कर्फ्यू लागू है। गुजरात के चार महानगरों में इकतीस मार्च तक नाइट कर्फ्यू है। वहीं यूपी में इकतीस मार्च तक स्कूल बंद कर दिए गए हैं। बरसाना के प्रमुख श्रीजी मंदिर में बड़े ही धूमधाम से लड्डू होली खेली गई। बरसाना की लठमार होली से ठीक एक दिन पहले खेली जाने वाली इस लड्डू होली का ब्रज में विशेष महत्व है। ग्वालियर में भीषण सड़क हादसा हो गया। पुरानी छावनी पर बस और ऑटो की भिड़ंत में तेरह लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। मृतकों के लिए सीएम शिवराज सिंह चौहान ने चार लाख रुपए का मुआवजा देने का ऐलान किया है। रेलवे ने होली से पहले पूर्वांचल की कुछ ट्रेनों को निरस्त रखने के साथ ही परिवर्तित रूट से चलाने का निर्णय लिया है। मुजफ्फरपुर और धरंगधरा स्टेशनों पर नॉन इंटरलॉकिंग कार्य के चलते इस रूट पर चलाने वाली ट्रेनें प्रभावित होंगी। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने मंगलवार को आज पांचवें, छठे, सातवें और आठवें चरणों के लिए अपने तेरह उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। बता दें, बंगाल में दो सौ चौरानवे सीटों के लिए आठ चरणों में वोटिंग होगी। पश्चिम बंगाल में सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है और सबकी नजर नंदीग्राम सीट पर है। ममता दीदी और शुभेंदु के बीच लड़ाई रोचक है और एक दूसरे की शिकायत चुनाव आयोग तक भी पहुंच रही है। तृणमूल कांग्रेस ने अब शुभेंदु अधिकारी पर अपराधियों को शरण देने का आरोप लगाया है। असम विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है। बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने असम में इसे जारी किया। संकल्प पत्र जारी करते हुए जेपी नड्डा ने कहा, पांच साल पहले असम में कई चुनौतियां थीं जिनका सामना एनडीए की सरकार ने किया। हमने असम को विकास की ओर अग्रसर किया है।
भारत के चार वायुसेना अधिकारियों ने रूस में गगनयान मिशन की ट्रेनिंग पूरी कर ली है। इस चार, इन चार भारतीय एस्ट्रोनॉट्स ने रूस की राजधानी मॉस्को के नज़दीक जियोजनी शहर में स्थित रूसी स्पेस ट्रेनिंग सेंटर में एस्ट्रोनॉट्स बनने का प्रशिक्षण पूरा कर लिया है। राजस्थान में आंधी की वजह से बीते सोमवार को भी लोगों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। प्रदेश के जैसलमेर शहर में रविवार रात करीब 11 बजे और सोमवार को दोपहर बाद भयानक आंधी आई। अमेरिका में कोलोराडो के बोल्डर में एक सुपरमार्केट में भीड़ के बीच एक बंदूकधारी ने जमकर फायरिंग की, जिसमें एक पुलिस अधिकारी समेत 10 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस ने इसकी पुष्टि की है। देश में सबसे व्यस्त एयरपोर्ट के मामले में मुंबई एयरपोर्ट दूसरे स्थान से खिसककर तीसरे स्थान पर आ गया है। करीब 10 साल से मुंबई एयरपोर्ट देश का दूसरा सबसे व्यस्त एयरपोर्ट हुआ करता था, लेकिन वित्तीय वर्ष 2020-21 में ये तीसरे स्थान पर पहुँच गया है। दिल्ली सरकार ने हाल ही में राज्य में शराब पीने की कानूनी उम्र को 25 साल से घटाकर 21 साल कर दी है। सरकार का कहना है कि 21 साल शराब पीने के लिए पर्याप्त उम्र होती है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने होली के मद्देनजर लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है। नीतीश कुमार ने कहा है कि होली के समय सार्वजनिक आयोजन न करें, हमारे यहाँ भी कोविड मामले बढ़ने लगे हैं। एंटीलिया मामले से जुड़े मनसुख हिरेन हत्या केस में महाराष्ट्र एटीएस को नया सबूत मिला है। मंगलवार को एटीएस को दमन में एक गाड़ी मिली है। जानकारी के मुताबिक इस गाड़ी का इस्तेमाल महाराष्ट्र पुलिस के अफसर सचिन वाजे ने किया था। जम्मू कश्मीर में बारिश और बर्फबारी से चढ़ती तपिश से लोगों को राहत मिली है। प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में दिन का तापमान सामान्य से चार से छह डिग्री नीचे चला गया है। बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत का आज बर्थडे है। आज वो चौंतीस साल की हो गई हैं। इस मौके पर फैंस उन्हें जन्मदिन की बधाई दे और उनकी सलामती की दुआ भी मांग रहे हैं। एक्टर संजय कपूर की बेटी शनाया कपूर बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना जलवा दिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। उनकी पहली फिल्म करण जौहर के प्रोडक्शन हाउस धर्मा प्रोडक्शन के साथ होगी। जैकी श्रॉफ और अदार जैन की एडवेंचर कॉमेडी हेलो चार्ली का ट्रेलर लॉन्च किया गया। हेलो चार्ली 9 अप्रैल को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर रिलीज की जाएगी। राहुल वैद्य ने सलमान खान का शुक्रिया करते हुए एक पोस्ट शेयर किया है, जिसमें उन्होंने एक साइकिल के साथ अपनी तस्वीर शेयर की है। कैप्शन में लिखा, आखिरकार सलमान खान द्वारा गिफ्ट की हुई ई बाइक चलाई, यह अनुभव शानदार रहा और मुझे बाहर आकर कार्डियो करना पसंद है। दिशा पाटनी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो 70 किलो वजन उठाते हुए दिखाई दे रही हैं। फैंस उसके इस वीडियो को काफी पसंद कर रहे हैं। 5 मिनट 25 खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.